श्री राधे राधे। भक्तों, महान पुरुष के अंदर एक सहज ही गुण होता है उदारता का, किंतु कई बार ऐसा देखने को मिलता है कि उनके सेवक इस गुण को नहीं सीख पाते, वो कंजूसी में लगे रहते हैं। स्वामी चाहते हैं कि परम उदारता के साथ सभी लोगों की सेवा हो, सब सुखी हों, और उनके सेवक चाहते हैं नहीं नहीं महाराज जी का ज़्यादा खर्चा नहीं करना, इसलिए कंजूसी करनी है। तो उनका सुधार स्वामी लोग करना चाहते हैं, सेवक का सुधार करना चाहते हैं। कुछ ऐसा ही विचित्र दृश्य महाराज जी के सम्मुख कभी-कभी प्रकट हो जाता था। जैसे एक बार एक व्यक्ति आया आधा सेर तेल के लिए महाराज जी के पास, आधा किलो तेल उसने मांगा एक साधु ने। तो जो इस कार्य को करने वाले होते हैं ना आश्रम में, बड़े आश्रमों में, तो कोठारी लोग, तो व्यवस्था कार्य को देखने वाले जो होते हैं उनको बड़े आश्रमों में कोतवाल कहते हैं, और जो स्टोर को संभालने वाले उनको कोठारी कहते हैं। तो महाराज जी के पास आकर के कोतवाल जो था आश्रम का, वो बताया कि ये साधु को आधा सेर तेल चाहिए महाराज जी। बोले ठीक है तुम जाओ। महाराज जी बोले कि जाओ कोठारी से दिलवा दो। अब कोठारी को बताया जब कोतवाल ने कि महाराज जी ने कहा आधा सेर तेल चाहिए इनको, आधा किलो, तो कोठारी कंजूसी करने लगा और वो महाराज आधा सेर की जगह एक पाव देने लगा, मतलब ढाई सौ ग्राम, आधा किलो का आधा जो हुआ ढाई सौ ग्राम देने लगा। तो कोतवाल जो था आश्रम का, उसने जा कर के महाराज जी के पास कहा कि कोठारी जी तो महाराज जी आधा किलो दे ही नहीं रहे हैं, उसका भी आधा अर्थात ढाई सौ ग्राम दे रहे हैं। तो महाराज जी ने कहा एक सेर दिलवाओ। साधु ने कहा था हमें आधा किलो तेल चाहिए, महाराज जी ने कहा एक किलो तेल दिलवाओ।
अब कोठारी आधा किलो देने लगे। अब फिर जब ये खबर महाराज जी के पास पहुंचाई गई कोतवाल के द्वारा, तो महाराज जी ने कहा कि नहीं, साधु को दो किलो तेल दिलवाओ। महाराज इस प्रकार से बढ़ाते गए महाराज जी, और बढ़ाते बढ़ाते बत्तीस सेर की बात आ गई, अर्थात बत्तीस किलो तेल दो। तो बड़े महाराज जी जो थे ना, इतने उदार थे Raghunath Das Ji महाराज, उनको कंजूसी तो कभी छू ही नहीं गई। उनको कोठार कोठारी का स्वभाव बदलना था। कोठारी अति कंजूस, महाराज जी कह रहे हैं आधा किलो तेल दो तो ढाई सौ ग्राम देता है, और साधु को चाहिए आधा किलो तेल, तो बढ़ाते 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 महाराज जी ने कहा बत्तीस किलो तेल अपने सिर पर रख करके कोठारी ले करके जाए साधु की कुटिया तक। और महाराज जिनको आधा किलो तेल चाहिए था उनके लिए महाराज जी ने कोठारी के सिर पर रखवा करके बत्तीस किलो तेल भिजवाए। ऐसी लीला महाराज जी की थी। सिखाते थे वो अपने आश्रित जनों को कि उदार बनो, सेवा परायण बनो, कंजूस मत बनो। और जो जप पाठ ध्यान और पूजा करने वाले लोग, संत लोग रहते थे वहाँ, बहुत ज़्यादा संख्या में थे, तो महाराज जी उनको कहते थे कि जप पाठ पूजा करो लेकिन घंटी मत बजाओ, और पाठ करने में भी ये सावधानी रखो कि तुम्हारे पाठ की आवाज़ दूसरों के कान तक नहीं पहुँचे, क्योंकि कोई ध्यान कर रहा है, कोई जप कर रहा है, कोई अपने किसी पाठ में लगा है, तो उसके पाठ में बाधा पड़ जाएगी। ये बात जल्दी समझते नहीं लोग, खूब अपना गला फाड़ फाड़ करके जोर जोर से पाठ शुरू कर देते हैं। वो समझते हैं कि मैं ही केवल पाठ करने वाला हूँ और कोई नहीं। मेरे सामने भी ऐसी बात कई बार आई भक्तों। मैंने बरसाना में एक बार देखा था ऐसा एक आश्रम में, और भक्ति आश्रम में भी देखा कि ऐसे कई कई लोग आ जाते हैं, खूब चिल्ला चिल्ला करके पाठ करना शुरू कर देंगे, तो दूसरे लोगों के जप ध्यान पाठ में बहुत बाधा पड़ती है। ऐसे कभी कभी आ जाते थे बड़ी छावनी में भी, तो महाराज श्री Raghunath Das Ji कहते थे नहीं, ऐसे पाठ नहीं किया जाता है, ऐसे मंद स्वर में पाठ करो या मानसिक करो कि दूसरे के पाठ पूजा ध्यान जप में बाधा नहीं पड़े। तुम अपना काम बना रहे हो, दूसरे का बिगाड़ रहे हो, तो तुमको पाप लग जाएगा।
इतना ज़्यादा ध्यान देते थे महाराज जी साधुओं की दिनचर्या पर। और महाराज जी तो पहले फौज में थे ना, मैंने आपको सुनाया था, इसलिए उनके पास गौरों, सिखों, मुसलमानों की फौजें भी आती थी और सब दंडवत करते महाराज जी को, सबका स्वागत होता था। और बड़े शांत स्वभाव के, अच्छे स्वभाव के मुसलमान फकीर भी दूर दूर से आ जाते थे, जिनके मन में कोई द्वेष नहीं होता था और किसी को सताने वाले नहीं, सबका भला करने वाले होते थे। वो लोग महाराज जी के पास आते थे। कभी-कभी ऐसे मुसलमान फकीर भी आ जाते थे। तो महाराज जी उनके अच्छे गुण देख करके उनका सत्कार कर लेते थे। खूब सत्संग होता था। श्री महाराज जी का सत्संग प्राप्त करके ये दूसरे दूसरे मजहब वाले, धर्म वाले भी इतने मस्त होते कि आंखों से आंसू गिरने लग जाती थी। एक बार एक साधु आए, महाराज जी से पूछा, महाराज जी आप कौन सी उपासना करते हैं? तो श्री महाराज जी उत्तर दिए, हमारे यहाँ से कोई उपासा यानी भूखा न जाए, यही मेरी उपासना है। कोई उपासना न जाए, मैं बस यही उपासना करता हूँ। तो साधु चुप हो गए। महाराज जी ने उन्हें भरपूर भोजन कराया और भेंट दिया। वो प्रसन्न चित्त होकर के गए। इतना अधिक महाराज जी के अंदर ये दैवी गुण विकसित हो गया कि चराचर पर उसका असर पड़ता था। तिर्यक उनके प्राणियों पर भी उनका असर पड़ता था। सरयू के किनारे एक कुंड में एक मगर का बच्चा रहता था। महाराज जी खूब खिलाते थे। वो जब मस्त हो जाता था, भेंट प्रसाद अर्थात खाने की सामग्री खूब ले जाते थे, सात्विक अन्न भोजन, फल और मिठाई और खाद्य पदार्थ, तो उसको खिला देते थे महाराज जी अपने हाथ से। और उस मगर अर्थात घड़ियाल का नाम रख दिया था मोहनदास। किसी साधु सेवक को नहीं पकड़ना, ऐसा समझाते थे उसको। कहते थे जो मैं खिलाता हूँ यही खाओ, किसी को मारना नहीं।
महाराज जी जब स्नान करने जाते तो उसके पास जरूर जाते थे और रोजाना स्नान करते थे महाराज जी वहाँ। तो वो देख करके महाराज जी के चरण पर मुंह रख देता था और महाराज जी को देखता था। महाराज जी दाहिने हाथ से उसका सिर स्पर्श करते, कहते थे ठीक है, खा लिया ना तुमने, अब देखो अब मुझे स्नान करना, अब तुम जाओ। तो ये सुन करके वो कुंड में फिर चला जाता था, महाराज जी सरयू स्नान करते थे। इस प्रकार से उनका दैवी प्रभाव इन खतरनाक जीवों के ऊपर भी था। और बिगड़े हुए को, भटके हुए को महाराज जी सही मार्गदर्शन करके सही रास्ते पर ले आते थे। एक साधु लौकी का कमंडल बना करके ले आए और कहा इसे कोई आटा दाल चावल से भर नहीं सकता है। सब सुनकर कहते कि इसका दिमाग ठीक नहीं, क्या बकता है। तो बात ये थी कि भक्तों, उसने, उस साधु ने, तांत्रिक साधु था वो, तो उसने तांत्रिक साधु ने मंत्र के द्वारा तुम भी जो थी ना लौकी बनाया था, तो उसमें मंत्र की शक्ति ऐसी थी उसके उस लौकी के कमंडल में, वो उसकी सौ जिन्नात निकाल ले जाते थे, इसी से वो भरती नहीं थी। श्री महाराज जी के पास वो आया, कोतवाल से पूछा तो सब हाल कहा। महाराज जी ने कहा कि उसको बुलाओ, उसका अहंकार मिटाना है। महाराज जी ने, रघुनाथ दास बाबा ने एक मुट्ठी आटा उसके कमंडल में छोड़ दी, एक मुट्ठी केवल। वो कहता था कि इसको कोई भर नहीं सकता, चाहे जितना कुछ डाल दो इसमें, और उसके पास शक्ति थी ऐसी, लेकिन महाराज जी को तो उसका अहंकार मिटाना था। एक मुट्ठी आटा डाला और वो भरता गया, आटा भरता गया, अपने आप भर रहा है। इतना भरा कि वो उसकी तुम्बी जो थी ना लौकी की कमंडल, वो फट गया जोर से। श्री महाराज जी ने उसे भोजन कराया और कहा कि ये सब दुनिया के चमत्कार हैं जिन्हें लोग बहुत मानते हैं, पर ये कोई भजन नहीं है। उस तांत्रिक को महाराज जी ने समझा कर कहा, तुमने घर बार छोड़ा, साधु वेश बनाया, फिर मान बढ़ाई के चक्कर में पड़ करके किसी काम के नहीं रहे। एक भजन करता है उसकी आड़ में हजारों लोग खाते हैं। ये शरीर स्वार्थ और परमार्थ के लिए मिला है। स्वार्थ सच्चा होना चाहिए भगवत भक्ति का, और परमार्थ होना चाहिए सच्चा। भजन न बने तो परोपकार में ही लग जाए तो भी वैकुंठ में पहुंच जाता है।
अपने शरीर से किसी का दिल दुखाना, नीचा दिखाना, ये महापाप का काम है। और तुम यही कर रहे हो, सबका दिल दुखाते हो, सबको कष्ट देते हो। अरे ये ठीक नहीं, बड़े भाग्य से नर शरीर मिलता है भाई। इसी शरीर से तुम भगवान को प्राप्त कर सकते हो, भगवान के प्रेम को प्राप्त कर सकते हो। इस शरीर के लिए देवता भी तरसते हैं, ये कर्म भूमि है। यहाँ की अच्छी कमाई से भगवत धाम में वास प्राप्त होता है। और तुम अपने शरीर से ऐसी खराब कमाई करोगे तो नरक मिलेगा। साधु को महाराज जी ने खूब समझाया, यहाँ तक उसके ऊपर असर पड़ा कि वो रोने लगा। तो बोला, महाराज जी अब आपकी दया से हमारे मन से विकार मिट गए, हमारे अंदर ऐसी चोट लगी है कि भगवान के नाम जप के सिवाय अब कुछ नहीं दिख रहा है। वो दंडवत करके चला गया। साधु वो भटका हुआ तांत्रिक जो था, चारों धाम की परिक्रमा किया, हर समय राम राम रटा करता था, थोड़ी थोड़ी देर में रोता रहता था। जप करते करते महाराज जी की याद करते, भगवान की याद करते करते, ध्यान करते करते उसके पट खुल गए, अर्थात दिव्य दृष्टि प्राप्त हो गई, अज्ञान का नाश हो गया। फिर महाराज जी के पास आया, दंडवत किया। उसकी दशा देख करके महाराज जी उसको अपने हृदय से लगा लिए और एक कुटी दिया भजन करने के लिए और आसन दिया। कई वर्ष तक वो तांत्रिक साधु और भक्त होकर के बड़ी छावनी में बड़े आनंद के साथ रहता रहा। मैंने आपको पहले सुनाया था सनातन भगवान कि किस प्रकार से प्राप्त हुए थे, जो बड़ी छावनी में आज भी हैं। तो महाराज जी उन सनातन भगवान की पांच परिक्रमा प्रतिदिन करते थे और फिर संतों की जितनी जगह में जितनी जगह में कुटिया थी संतों की, उनकी परिक्रमा करते थे। उसके बाद आसन पर बैठते थे और इस प्रकार से सब संतों की परिक्रमा महाराज जी करते थे। भक्तों, जब पंगत बैठती थी, अर्थात भोजन प्रसाद के लिए पंक्तिबद्ध संत लोग विराजते थे, तो पहले साधु सीताराम बोलते रहे। फिर एक बार बीच में सीताराम बुलाते रहे और पंगत उठने के समय फिर बोलते तो तमाम पक्षी पत्तलों पर कूद पड़ते थे। अर्थात पक्षियों को भी पता चल जाता था कि तीसरी बार जब सीताराम बोल जाएगा तब हम लोगों का नंबर आएगा।
पहली बार सीताराम बोलते थे, प्रसाद जब चल रहा होता, और बीच में एक बार सीताराम बोलते, तीसरी बार सब सीताराम बोलने पर संत लोग भोजन प्रसाद से उठ जाते थे और पक्षियों को समझ में आता था कि पत्तलों पर अब हमारा नंबर है। तो तीसरी बार जहाँ सीताराम ये आवाज लगाई संतों ने, तमाम पक्षी एक साथ आते थे और सब पत्तलों पर दौड़ करके पक्षी बैठते थे और सब खूब खाते थे बचा हुआ प्रसाद संतों का। जानते थे कि ये उठने की सीताराम कही गई तीसरी बार और हम लोगों को बैठने के लिए कही गई। खूब छक जाते थे पत्तलें पर बैठे हुए पक्षी भरपेट खा करके, तब पत्तल उठाई जाती थी। अर्थात पत्तल तब तक नहीं उठाई जाती थी जब तक पक्षी लोग नहीं खा लेते थे। जब पक्षी सब भरपेट खा ले तब पत्तल उठती थी। और फलाहार का दिन जो होता था एकादशी का या कोई अन्य व्रत का, तो महाराज जी उस दिन बड़ा सादा फलाहार करते थे, वो पकवान वाला फलाहार नहीं करते थे। और वही सादा फलाहार संतों के लिए भी होता था। जैसे उबली हुई शकरकंद, उसको कोई तलाव भुनाव नहीं किया जाता था, बस उबाल दिया पानी में। इसी तरह से उबली हुई आलू, उबली हुई अरवी घुइयाँ और अमरूद का फल, बगीचे थे तो बगीचों से अमरूद खूब आ जाता था भरपूर। शकरकंद, आलू और अरवी भी भरपूर बगीचे खेतों से आ जाती थी। तो वही सब उबाल करके और अमरूद काट करके फिर भगवान को भोग लगता, सनातन भगवान को लगता, और वही संतों को फलाहार के रूप में प्राप्त होता था। महाराज जी बताते थे कि फलाहार का प्रमाण है कि अन्न से आधा दाम लगे। अब भाई यदि सावधानी नहीं की जाएगी तो अन्न से तो बहुत ज़्यादा कीमती फलाहार तैयार होता है। लेकिन महाराज जी कहते थे अन्न से आधा दाम लगे, क्योंकि शकरकंद, आलू और उबाल दी गई बस, और उसमें कुछ ज़्यादा विशेष पकवान आदि नहीं बनाए जाते थे। तो महाराज जी कहते थे अन्न से आधा दाम लगे फलाहार में, नहीं तो जप पाठ पूजन दर्शन और कीर्तन आदि का फल फिर सही ढंग से पूरा पूरा नहीं मिल पाएगा। क्योंकि जिसका नियम निभ सकता है, जो कर सकता है, उसको तो केवल जल पी करके रहना चाहिए व्रत के दिन, और कोई कोई तो निर्जल भी रहते हैं। लेकिन जितना कोई नहीं कर सकता है, फलाहार वाला व्रत करेंगे तो फलाहार सीमा में होना चाहिए थे, सीमा में होना चाहिए, अर्थात तो अन्न वाले भोजन से आधा पैसा लगना चाहिए। ये महाराज जी का कहना था भक्तों। और ये बात लोग नहीं जान पाते थे कि महाराज जी के अंदर शक्ति कितनी है। वो देखने पर भाई कौन जान सकता है। आज भी संत हैं, लेकिन पहचाने कौन, जाने कौन। उनके अंदर भगवान खेलते हैं, उनके अंदर शक्ति होती है। आज भी संत माताएं हैं। मैं महाराज जी के समय की बात आपको बता रहा हूँ कि उस समय बड़ी बड़ी नदियों में नावें चलती थी, पुल तो बहुत कम होते थे। तो ऐसी बड़ी बड़ी नावें चलती थी जिसमें हजारों मन अनाज होता था और एक नाव डूबने लगी। अयोध्या में सरयू मैया नदी के रूप में प्रवाहमान है, तो उन्हीं के अंदर की बात है कि एक नाव अनाज से भरी हुई डूबने लगी। तो जो लोग ला रहे थे वो बोले, बाबा रघुनाथ दास की दुहाई, नाव डूबी जा रही है महाराज जी बचाओ। अब ये बात बोली जा रही कहाँ, सरयू जी के अंदर नाव पर बैठे हुए लोग बोल रहे हैं, रो रो कर बोल रहे थे। अब देखिए, ये शब्द बड़ी छावनी तक तो नहीं पहुंच सकता था, लेकिन महाराज जी के कान में वो शब्द आ गया। ऐसी दैवी शक्ति थी जो चिल्ला करके रो करके लोग कह रहे थे, बाबा रघुनाथ दास की दुहाई, नाव बचा लो, वो बाबा को सुनाई पड़ गया। तो महाराज बाबा तो बैठे रहे वहीं पर एक रूप में, लेकिन एक रूप में जा कर के नाव बचाया बाबा ने, जोर लगाया और नाव डूबने से बचा लिया। ऐसी दैवी शक्ति प्रकट हुई महाराज जी के अंदर। और एक रूप से बैठे हैं आश्रम में, बड़ी छावनी में। तो जाड़े का महीना था वो, ठंड पड़ रही थी और महाराज जी को पसीना आ गया बिल्कुल। तो भक्तों ने पूछा श्री महाराज जी से कि आपके पसीना आया, आपके पसीना कैसे आया महाराज जी, हम सब तो ठंड से कांप रहे हैं और आपको पसीना छूटा। तो श्री महाराज जी ने बताया कि अभी एक नाव डूब रही थी, नाव वालों ने हमको पुकारा तो हम नाव में जोर लगाने के लिए पहुंच गए थे, इसी से पसीना आ गया। अब लोग देख रहे हैं कि वो तो बैठे हैं महाराज जी सामने, तो महाराज जी बोले कि वो अभी आ रहे हैं वो लोग नाव वाले। थोड़ी देर में महाराज जी के बोलने के कुछ देर बाद ही वो नाव वाले लोग आए और उनसे आश्रमवासियों ने पूछा कि क्या हुआ, आप लोग कैसे आए? तब उन्होंने बताया कि हम लोगों की नाव तो डूबी जा रही थी, हमने जब पुकार लगाई महाराज जी को तो महाराज जी दौड़ करके पहुंचे और उन्होंने कंधा लगा करके नाव को जोर से एक तरफ ढकेला तो नाव डूबने से बच गई। यदि महाराज जी नहीं पहुंचते तो आज तो नाव हमारी डूब ही जाती। ये बात उन लोगों ने बताई। भक्तों, महाराज जी से एक बार शिष्यों ने, भक्तों ने आग्रह किया कि आपका एक चित्र प्राप्त हो जाए, आपका चित्र एक उतारा जाए तो गादी पर धरने से सबको दर्शन मिल जाएगा। महाराज जी ने कहा जिसका भाव होगा उसको दर्शन होंगे। भगवान और भक्त हर जगह मौजूद हैं। जब शरीर छूटा तो भक्त लोग चित्र खींचने वाले को बुला ले आए, कैमरामैन को। तो उस समय तो बहुत ही इंतजाम करना पड़ता था, तो हम चारों तरफ से काले कपड़े आदि ढके जाते थे, लकड़ी की चीज़ें बहुत सारी होती थी, खींचने वाला अपने को छिपा लेता था उसमें। तो ऐसे खींचा, तो उसको बुलाए, फिर महाराज जी ने मना किया, लेकिन फिर भी भक्त लोग बुला लाए। मझले महाराज जी जो जगन्नाथ दास जी थे, उन्होंने मना किया था, लेकिन उनकी बात न सुनकर लोग कैमरामैन को बुला के ले आए और सामने लेकर के खड़ा हुआ। जब वो कैमरा लेकर, उसमें काठ लगे हुए थे चारों तरफ से उसकी सुरक्षा के लिए, तो वो तड़ाक से आवाज़ दिया और कैमरा महाराज खराब हो गया। मझले महाराज जी ने कहा कि महाराज जी ने मना किया था, तब भी तुम लोग नहीं माने। तब लोग समझ पाए कि महाराज जी ने फोटो खींचने को मना किया था, हम नहीं माने, इसलिए कैमरा टूट गया उसका। महाराज जी के यहाँ तो हर प्रकार के साधु संत भक्त लोग आते थे, सबके ऊपर बड़ी कृपा थी उनकी। भस्मधारी, जटाधारी और जल शयन करने वाले और षटचक्री प्राणायामी, पंचाग्नि सेवी।
और बैरागी, मौनी, परमहंस, वेद पाठी, सब प्रकार के हजारों संत आते थे। और मालपुआ, लड्डू, कचौड़ी, पूरी, तस्मई, हलवा और रसगुल्ला इतना भरा रहता था भंडार में, ताजा बनता रहता था और भरा रहता था कि भरपूर सरयू मैया को, भगवान को भोग लगाकर, सनातन भगवान को भोग लगा करके भरपूर परसा जाता था। और सबके पास पहुंचाना, सबको भरपूर खिलाना, ये महाराज जी का आदेश था। विशेष कृपा पात्र जो संत थे, जगन्नाथ दास जी महाराज, रघुवर दास जी महाराज, श्री मधुसूदन दास जी, ये सब लोगों को आज्ञा थी महाराज जी की। और महाराज जी की कृपा ऐसी थी कि रिद्धि सिद्धि की था नहीं थी। रुपया गिन के नहीं कभी रखे गए। बड़ी बड़ी दौरी होती, वहाँ टोकरी जो होती है ना, उसको दौरी बोलते हैं उधर अयोध्या जी में। तो दौरी में भर भर करके गिन्नी महाराज रुपए चांदी के, यहाँ तक कि कभी कभी सोने के भी आते थे, चांदी के तो बहुत आते थे, और सिक्के जो होते हैं ये सब भरे जाते थे और खत्ता में रखे जाते थे। और खूब सेवा होती थी उसके द्वारा। महाराज जी के चरित्र अद्भुत हैं भक्तों, आगे मैं और सुनाऊंगा आपको। आज महाराज जी के चरणों में प्रणाम करके यहीं विराम दे रहा हूँ। श्री राधे राधे, जय श्री राधे।